LM technical में आप सभी का स्वागत है। देखो दोस्तों, जो आज हम आपको यहाँ पे समझाने वाले हैं 100% रियल जानकारी हम आपको देंगे, कोई फेक आपको यहाँ पे नहीं बताएंगे। यूपी पुलिस री एग्जाम 2024 के जितने भी बच्चों ने यहाँ पे एग्जाम दिया है, चाहे आप लड़के कैंडिडेट हो चाहे आप लड़कियां कैंडिडेट हो, आप लोगों के लिए यहाँ पे हम दो बेस्ट जॉब आपके लिए लेके आए हैं, जिसका ऑफिशियल नोटिस भी जारी हो चुका है, जो कि योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री जी ने खुद ऑफिशियली ट्वीट करके बता दिया है कब आपकी भर्ती जारी हो रही है, कब से अप्लाई होना शुरू होगा, सारा कुछ डिटेल आगे बात करेंगे, लेकिन मेन पॉइंट पर आपको हम समझा दे रहे हैं। यहाँ पे यूपीपी में जिनका उत्तर प्रदेश पुलिस 60,244 में कम नंबर है, उनके लिए फिर एक नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। और यहाँ पे हमने जो लिखा है, यहाँ पे परेशान मत हो कट ऑफ के चक्कर में, जिनका 80 नंबर, 90 नंबर, 100 नंबर, 110 नंबर बन रहा है, तो भाई मेरे आपको मैं बता दूं इतने नंबर पे आपका फिजिकल में भी नंबर नहीं आएगा। 80-90 नंबर वाले का यहाँ पे फिजिकल में भी आपका रिजल्ट में भी नाम नहीं आएगा। भाई मेरे आप लोग परेशान मत होइए, एक के पीछे अपनी जिंदगी मत बर्बाद कीजिए भाई मेरे, आप दूसरी एग्जाम के लिए तैयारी के लग जाइए, क्योंकि आपको यहाँ पे चांस दिया जा रहा है, जो कि योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री जी जो कि उत्तर प्रदेश के हैं, उन्होंने खुद यहाँ पे ऑफिशियली ट्वीट करके बता दिया है कि आपकी 40,000 नए पदों पर बहाली होने जा रही है। जैसे ही 60,244 की प्रक्रिया समाप्त कर दी जाएगी, पूरा फाइनल हो जाएगा, ट्रेनिंग तक बच्चे भेज दिए जाएंगे, तुरंत आपका यहाँ पे नई बहाली का नोटिस तो जारी हो ही चुका है। भाई मेरे तैयारी शुरू कर दीजिए। अब इस बार आपका मान लीजिए 100 नंबर बन रहा है, थोड़ी तैयारी कर लोगे तो पिछली बार आपका 160 170 नंबर बन जाएगा। बस थोड़ी सी मेहनत आपको और करनी होगी, थोड़ी मेहनत और कर लीजिएगा, इसमें आपको जॉब 100% मिल जाएगी। जिन बच्चों का इसमें नंबर कम है यूपी पुलिस री एग्जाम 2024 में, आप लोग कट ऑफ के चक्कर में मत पड़िए भाई मेरे। यहाँ पे प्रोसेस समझ लीजिए जो हम आपको समझाना चाहते हैं। इस बार आपका पोस्ट भी इंक्रीज इसमें हो रहा है, पोस्ट नेम जिसे कहते हैं, इसमें आपका पोस्ट का इंक्रीज भी हो रहा है। क्या क्या पोस्ट आने वाला है समझ लीजिए पहले भर्ती के बारे में, अभी आपको दूसरी भर्ती भी बताएंगे। दो भर्ती का आगमन आपका हो रहा है, एक 42,000 पदों पर, एक 40,000 पदों पर। दोनों में आप लोगों को बेस्ट चांस मिलेगा। एक में तो आपका बिना एग्जाम सीधे भर्ती होगी, एक में आपका एग्जाम कराया जाएगा। पहला पोस्ट के बारे में आप समझ लीजिए। और 80 90 नंबर 100 नंबर वाले भाई मेरे परेशान मत हो, कट ऑफ में आपका नंबर नहीं लगेगा। 70-80 नंबर पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन नहीं होगा भाई मेरे। बाई चांस है, किस्मत की बात है, इतने पे कर देंगे तो बहुत ज्यादा बच्चे ले ले जाएंगे। 150 प्लस वाले ही मान के चलिएगा आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा, वो भी एस सी एस टी कैटेगरी में। और जनरल वाले के लिए 200 प्लस, 190 200 नंबर पर जनरल का कट ऑफ यहाँ पे बनेगा। वो तो कट ऑफ के बारे में मैंने ऑलरेडी पहले ही वीडियो बना के अपलोड कर दिया। हम यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वही मुद्दे पे बात करेंगे। 80 90 90 100 नंबर वाले का यहाँ पे सिलेक्शन भाई मेरे नहीं होगा, चाहे लड़के कैंडिडेट हो चाहे लड़कियां कैंडिडेट हो, 100% रियल जानकारी मैं आपको दे रहे हैं। यहाँ पे समझ लीजिए पहली नंबर एक भर्ती आपको बता दें, उत्तर प्रदेश नई भर्ती 2024 और 25 के बारे में, जो कि 60,244 का जैसे प्रक्रिया समाप्त होगी तुरंत आपका यहाँ पे अप्लाई होना शुरू हो जाएगा। पोस्ट कितना है, 40,000। 40,000 पदों पर नई बहाली का नोटिफिकेशन योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री जी ने खुद यहाँ पे ऑफिशियली ट्वीट करके बता दिया। हम साइड में लगा भी देंगे, आप लोग चेक कर लीजिएगा।
अप्लाई डेट अभी आगे बताएंगे कब तक ये भर्ती देखने को आपको मिल सकती है। पोस्ट नेम, इसमें आपका अनेक पोस्ट आ रहा है। पहला पोस्ट आपका यहाँ पे पीएससी का आएगा, जो कि 60,244 में आपका पीएससी का पोस्ट नहीं था, इसमें आपको देखने को मिलेगा। और आपका यहाँ पे फायरमैन का भी पोस्ट आपको देखने को मिलेगा यूपी पुलिस कांस्टेबल में। उसके बाद जेल वार्डन का भी देखने को मिलेगा इसी 40,000 पोस्ट में। उसके बाद आपको बता दें एसआई का भी आपको पोस्ट मिलेगा, यूपीएसआई का भी इस बार आपको पोस्ट देखने को इसी 40,000 के पोस्ट में आपको मिलेगा। आप लोगों के लिए बेस्ट चांस है भाई मेरे, थोड़ी और मेहनत कर दोगे तो 100% आपका इस बार 2025 में आप नौकरी ले लोगे। थोड़ी मेहनत और कर दो, जिनका नंबर बहुत कम हो गया था, 10-20 नंबर 25 नंबर से पीछे रह गए, आप लोग थोड़ी मेहनत कर दोगे तो इस बार आपका यहाँ पे 100% सिलेक्शन
है। ऑफिशियल नोटिस ये योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री जी सीएम साहब के थ्रू आपका ये जारी किया गया है, जो कि जिन बच्चों का नंबर कम है, 80 नंबर 90 नंबर 100 नंबर तक जिन बच्चों का बन रहा है, वो 60,244 पोस्ट में आपकी भर्ती नहीं हो पा रही है, किसी कारण से रुक हो जा रुक जा रही है, तो आप लोग भाई मेरे निराश मत होइएगा। आप लोगों के लिए यहाँ पे गोल्डन चांस है, फिर से एक चांस आपको दिया जा रहा है। जल्द ही 40,000 पदों पर सिपाही की भर्ती होगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घोषणा भी कर दी है आप लोगों के लिए। यहाँ पे 60,000 जो भी के 60,244 पोस्ट है आपका, यहाँ पे बताया जा रहा है 60,000 को नियुक्ति पत्र देने के साथ ही शुरू हो जाएगी प्रक्रिया। किस चीज़ की? 40,000 पदों पर तुरंत आपकी प्रक्रिया यहाँ पे चालू हो जाएगी। ये 2025 में आपको ये भर्ती देखने को मिलेगा, 2025 में। उससे पहले आपको ये भर्ती देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जब तक यूपी पुलिस कांस्टेबल का 60,244 पोस्ट का यहाँ पे फाइनल नहीं हो जाता भाई मेरे, तब तक ये शुरू नहीं होगा प्रक्रिया, जो कि साफ साफ योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री जी ने खुद कहा है। ये मैं कोई अपने पास से नहीं बता रहा हूँ, आप जाके चाहे ऑफिशियल साइट पर भी आप चेक कर सकते हो। अगर आप लोग ट्विटर चलाते होगे, आप जाइए वहाँ पे सीएम ऑफिस, सीएम साहब आप लिखोगे तो वहाँ पे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी का ऑफिशियल साइट आ जाएगा ट्विटर पे, ये नोटिस आपको वहां पर मिल जाएगा। उन्होंने खुद यहाँ पे ऑफिशियली ट्वीट करके बताया कि बच्चों निराश मत होइए, आप लोगों के लिए फिर एक नई बहाली हम यहाँ पे निकाल रहे हैं। जिन बच्चों का नहीं हो पा रहा है किसी कारण से, 70 नंबर हो गया, 80 नंबर हो गया, 90 नंबर हो गया, 100 नंबर हो गया, इतने पे तो कट ऑफ नहीं बनेगा भाई मेरे, आप लोगों को भी पता होगा। तैयारी जारी रखिएगा। आपकी पहली भर्ती का अपडेट था, अब आपको हम यहाँ पे दूसरी भर्ती का अपडेट बता दें। यहाँ पे 40,000 पदों पर आपका, यहाँ पे 42,000 पदों पर आपके यहाँ पे बहाली होने वाली है। 40,000 पुलिस का और 42,000 यहाँ होमगार्ड की भर्ती होगी, जो कि योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री जी ने खुद यहाँ पे ऑफिशियली ट्वीट करके बताया है। यहाँ पे आप देख सकते हो, लिखा भी गया है, सीएम ने होमगार्ड के आवेदन मित्रों के साथ में रूप में तैनाती के लिए नियमावली में बनाने का भी दिया निर्देश, जो कि भर्ती का यहाँ पे निर्देश भी दे दिया गया। यहाँ पे मुख्यालय में मुख्यमंत्री जी बैठे हुए हैं, जो, जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी हैं। दो चरणों में आपकी यहाँ पे पुलिस बहाली कराई जाएगी, जो कि आपके 72 यहाँ पे दिया गया इतने तैनात हैं जो ड्यूटी पर, और आपका 42,000 पदों पर नई बहाली यहाँ पे कराई जाएगी। बच्चों निराश मत होइए, तैयारी जारी रखिएगा। इसमें आपका किसी प्रकार का रिटर्न एग्जाम नहीं कराया जाता है। होमगार्ड में आपका किसी प्रकार का रिटर्न एग्जाम नहीं होता है। पिछली वाली भर्ती का तुलना ली जाए तो उसमें रिटर्न एग्जाम नहीं होता, फिजिकल के आधार पर आपका यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था, मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन हुआ था। सारा कुछ प्रोसेस आगे हम आपको बोर्ड पर बताएंगे ही, लेकिन ये आपका प्रोसेस है।
आप लोग तैयारी जारी रखिएगा भाई मेरे, इसके पीछे मत भागिए। अगर आपका सत्तर अस्सी नंबर बन रहा है तो पीछे मत भागिए यूपी पुलिस कांस्टेबल के, जिन सत्तर अस्सी नंबर पे कट ऑफ नहीं बनेगा भाई मेरे। आप लोग तैयारी जारी रखिएगा, नेक्स्ट वाली वैकेंसी में तो आपका हंड्रेड परसेंट थोड़ा बहुत मेहनत कर दोगे तो आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा।
हो जाएगा, निराश मत होइएगा आप लोग। यहाँ पे महिला बटालियन के लिए भी स्पेशली आपका इस बार हो सकता है पोस्ट निकाला जाएगा। ये आपको क्लियर होगा, योग्यता आपकी सेम रहेगी यूपी पुलिस कांस्टेबल में बारहवीं पास, टेन प्लस टू बारहवीं पास। और सिलेबस बता दें नए सिलेबस के बारे में, जो बच्चों को नहीं पता होगा आपको बता दें, जो नए छात्र हमसे जुड़े होंगे। यहाँ पे आपका 150 क्वेश्चन पूछा जाता है, 300 नंबर का एग्जाम होता है, दो घंटे टाइम मिलता है, एक बटा चार आपका यहाँ पे निगेटिव मार्क रहता है, प्रत्येक गलती पे एक नंबर माइनस कर लिया जाता है। अब क्वेश्चन बता दें, जो नए छात्र जुड़े हैं, जो पुराने छात्र हमसे जुड़े हैं उन्हें तो सारा कुछ प्रोसेस पता होगा। तो यहाँ पे जीके से आप लोगों के लिए सैंतीस क्वेश्चन पूछा जाता है और रीजनिंग से आपका यहाँ पे पचपन क्वेश्चन। रीजनिंग पे ज्यादा फोकस कीजिएगा क्योंकि यही नंबर आपका पॉइंट में प्लस में देगा, सौ एक सौ दस नंबर आपका रीजनिंग ही दे देगा अगर आप सही कर देते हो पचपन नंबर तो। और इसके बाद में आपको बता दें मैथ, गणित जिसे कहते हैं, आपका इक्कीस क्वेश्चन। और यहाँ पे हिंदी और रीजनिंग पे ज्यादा फोकस कीजिएगा, हिंदी में आपका सैंतीस क्वेश्चन है और आपका रीजनिंग में पचपन पचपन क्वेश्चन है। इसी दोनों में अगर आप लोगों ने फोकस कर दिया तो हंड्रेड परसेंट आपका प्लस पॉइंट में आप चले जाओगे नेक्स्ट वाली वैकेंसी भी, जिनका इस बार कम नंबर आया है सत्तर अस्सी नब्बे सौ नंबर वाले को, ये आपको क्लियर होगा। ये था कुछ प्रोसेस यूपी पुलिस कांस्टेबल का। और फिजिकल के बारे में आप लोगों को तो पता ही होगा, जब फुल नोटिस जारी हो जाएगा तो हम आपको एक वीडियो बना के फिजिकल के बारे में बता देंगे, लेकिन फिजिकल पे ध्यान मत दीजिए। अड़तालीस मीटर रनिंग होता है, पच्चीस मिनट टाइम मिलता है, और आपका चौबीस मीटर रनिंग होता है लड़कियों के लिए, और यहाँ पे चौदह मिनट आपको यहाँ पे टाइम दिया जाता है। नॉर्मल सा प्रोसेस है, ज्यादा फोकस आप सिलेबस पे कीजिए जिन बच्चों का इस बार सिलेक्शन किसी कारण से नहीं हो पा रहा। ये आपकी थी पहली भर्ती जो कि आगामी भर्ती है। और दूसरी भर्ती का यहाँ पे हम बता दें, हम साइड में लगा देंगे, आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि ये ऑफिशियल नोटिस है। योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री जी ने खुद ऑफिशियली ट्वीट करके बताया, आप जाके ट्विटर पर भी चेक कर सकते हो। दूसरी भर्ती है यूपी होमगार्ड सिपाही भर्ती 2024-25, जो कि बहाली आपके आने वाली है। बयालीस हजार पदों पर आपकी नई बहाली हो रही है। इसमें आपका बिना एग्जाम सीधे भर्ती, किस आधार पर सिलेक्शन होगा ये भी बताएंगे, अप्लाई डेट भी आगे चल के बताएंगे। पोस्ट नेम होमगार्ड सिपाही आपकी भर्ती रहेगी। सैलरी भी अच्छी खासी इस बार आपको दी जा रही है, पच्चीस हजार पर मंथ आपको यहाँ पे सैलरी भी दी जा रही है, कोई कम सैलरी नहीं है। और यूपी पुलिस में आपका तीस हजार प्लस दिया जा रहा है, तीस हजार प्लस दिया जा रहा है, थोड़ा बहुत अंतर है, आगे चल के आपका प्लस हो जाएगा। एज की बात कर ले, अट्ठारह से चालीस साल तक आप यूपी, जो आपका हम बता रहे हैं यूपी होमगार्ड में अट्ठारह से चालीस साल तक अप्लाई कर सकते हो। प्लस ओबीसी हो तो तीन साल की छूट, एससी एसटी हो तो पांच साल की आपको यहाँ पे एज में छूट मिलेगी। उसके बाद बता दें बिना एग्जाम सीधे भर्ती, आपके फिजिकल के आधार पर भर्ती होगा। अब आप लोग कहोगे फिजिकल के आधार पर मतलब क्या होता है, फिजिकल में आपका नंबर मिलता है, नंबर आपका इसी में जुड़ेगा, क्योंकि बिना एग्जाम आपकी भर्ती कराई जा रही है। तो फिजिकल में भी आपका यहाँ पे जो फिजिकल कराया जाता है, रनिंग जो आपका होगा उसमें आपको नंबर मिलता है, उसी के आधार पर आपका दोनों को मेरिट वाला आपका टेंथ, क्योंकि यहाँ पे ओनली टेंथ पास हो तो अप्लाई कर सकते हो, अभी तक परिवर्तन नहीं हुआ, जो पिछली भर्ती हुई थी ओनली टेंथ पास पे हुआ था, और फिजिकल के आधार पे आपका नंबर जोड़ के दोनों मेरिट लिस्ट आपका बनाया गया था, टेंथ वाला मेरिट लिस्ट और आपका यहाँ पे जो परसेंट रहेगा टेंथ वाला, मान लीजिए आपका पचास परसेंट है ये वाला जोड़ा जाएगा और जो आपका फिजिकल में है नंबर ये वाला जोड़ के आपका दोनों का यहाँ पे जोड़ के मेरिट बनाया जाएगा। इसी के आधार पे आप लोगों का चयन होगा। अभी तक परिवर्तन नहीं हुआ, जब होगा तो हम बता देंगे। योग्यता टेंथ पास, पुरुष महिला दोनों लोग इस फॉर्म में एलिजिबल हो, आप लोग यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ये आपको क्लियर होगा। हाइट एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और यूपी पुलिस में एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर आपका हाइट लगता है लड़कों के लिए। ये आप लोगों को क्लियर होगा कि ये था नॉर्मल सा प्रोसेस जो कि आप लोगों को ज्यादा फोकस करना, जिन बच्चों का नंबर कम है यूपी पुलिस री एग्जाम में, आप लोग निराश मत होइएगा भाई मेरे, आप लोग तैयारी थोड़ा बहुत कर लोगे तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। ये थी कुछ जानकारी जो कि ऑलरेडी हमने आपको बता दिया। कोई भी डाउट हो आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई दे देंगे। चैनल से नए जुड़े होंगे सब्सक्राइब जरूर करें।